Hello everyone, welcome to ixambee. ixambee के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है गाइस। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन टाइमली मिलती रहे। गाइस आज हम बात करेंगे SBI PO prelims में अपीयर होने वाले कैंडिडेट से। ये एग्जाम अभी 10 डेज बाद यानी कि 20th, 21st and 20 ये एग्जाम देखने को मिलेगा नवंबर में, यानी कि इसी मंथ। तो कुछ ही दिन बचे हैं, तो इन लास्ट 10 डेज ऑलमोस्ट हैं, तो इनमें क्या स्ट्रेटजी हमारी होनी चाहिए ताकि कहीं ना कहीं कुछ नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स हमारे इंक्रीज हो जाए और हम सिलेक्शन के प्रीलिम्स क्लियर करने के काफ़ी पास पहुंच जाए। ये बात हम इस वीडियो में करने वाले हैं, राइट। साथ ही साथ मैं आपको कुछ सोर्सेज बताऊंगा जहां से आप mock test लगा सकते हैं, उसके अलावा क्लियरिटी कर सकते हैं, ये सब चीज़ें भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो इस वीडियो में एंड तक मेरे साथ बने रहिए। अगर आपको कोई डाउट है इसके रिगार्डिंग आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, राइट। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहले देखेंगे किन किन पॉइंट्स के बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं, राइट। तो सबसे पहले देखें तो ये है how to study, कैसे पढ़ना है। सेकंड है what to study, क्या पढ़ना है, क्योंकि लास्ट 10 डेज बचे हैं। क्या होता है कि इन दिनों को हम ऐसे ही खो देते हैं, हम इसमें कुछ प्रोडक्टिविटी नहीं दिखा पाते क्योंकि हमें कहीं ना कहीं पता नहीं होता कि क्या चीज़ें पढ़नी है, किस तरीके से पढ़नी है, बिल्कुल लास्ट डेज में। और हम कोई नई चीज़ लेके बैठ जाते हैं या फिर किन्हीं चीज़ों को रिवाइज करने में सारा टाइम निकाल देते हैं। तो क्या एक्चुअली स्ट्रेटजी होनी चाहिए, क्या चीज़ पढ़नी चाहिए, कैसे पढ़नी चाहिए, इस वीडियो में उस बारे में बात करेंगे। इसके अलावा बात करेंगे mock test के बारे में कि लास्ट में mock test की कैसी इंपॉर्टेंस है और कहाँ से आपको free mock test मिल सकते हैं। इसके अलावा सब्जेक्ट वाइज स्ट्रेटजी मैं आपको बताऊंगा कि इंग्लिश के लिए अब क्या करना चाहिए, क्वांट के लिए, रीजनिंग के लिए क्या करना चाहिए, ये सब बातें इस वीडियो में हम करेंगे। इसके अलावा मैं आपको कुछ टिप्स दूंगा जो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेंगे एग्जाम को क्लियर करने। राइट, स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहले बात करते हैं how to study. देखिए अब लास्ट 10 डेज बचे हैं हमारे पास, तो कहीं ना कहीं जो tricks होती है, क्वांट और रीजनिंग की बात करें बेसिकली, तो जो tricks होती हैं उन पर हमें ध्यान देना है, क्योंकि कहीं ना कहीं प्रीलिम्स में हमें ये पता है कि टाइम लिमिटेड है, 20 मिनट्स है हर सेक्शन को करने के लिए, 20 मिनट्स है क्वांट को करने के लिए, इतना ही टाइम है रीजनिंग को करने के लिए, क्योंकि tricks की बात हम इनमें ही कर पाएंगे। अभी इंग्लिश की बात अभी थोड़ी देर में करते हैं। तो क्वांट और रीजनिंग में हमारे पास 20-20 मिनट्स हैं, तो कहीं ना कहीं और 35 क्वेश्चन हैं, आपको पता है 35 क्वेश्चन ही क्वांट के, 35 है रीजनिंग के क्वेश्चन। तो कहीं ना कहीं टाइम मैनेज करके चलना है, तभी हम एक अच्छा अटेम्प्ट कर सकते हैं, ठीक है। क्योंकि कट ऑफ जो है वो मोर और लेस 55 टू 60 रहा था लास्ट ईयर भी, और उससे पहले भी 50 टू 60 की रेंज में देखा गया था, तो कट ऑफ भी मतलब एक अच्छा रेंज में जाता है, ठीक है। तो आप कम से कम 70 प्लस इसमें स्कोर अगर मतलब अटेम्प्ट करेंगे तब आपके चांसेस बनते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं एक्यूरेसी भी वहाँ पर मैटर करती है और नॉर्मलाइजेशन भी होता है, क्योंकि मल्टीपल शिफ्ट में एग्जाम है तो नॉर्मलाइजेशन भी अपना वहाँ पर रोल प्ले करेगा। 75, 70 प्लस अटेम्प्ट या फिर 65 plus attempt with good accuracy, तब आपको कहीं ना कहीं ये श्योर कराता है कि आपका एग्जाम क्लियर हो जाएगा। तो उसके लिए काफ़ी ज़रूरी है रीजनिंग और क्वांट में अच्छा स्कोर करना, क्योंकि इंग्लिश में भी आप कहीं ना कहीं श्योर नहीं हो पाते कि जो भी क्वेश्चन आप करके आए हैं वो सही होंगे या गलत। लेकिन जो रीजनिंग और क्वांट में आप करके आते हैं उनमें आप कहीं ना कहीं श्योर रहते हैं कि आप जो करके आए हैं वो क्वेश्चन सही होंगे, ऑलमोस्ट सही होंगे। तो काफ़ी ज़्यादा डिपेंड करता है एग्जाम रीजनिंग और क्वांट पे, और साथ ही साथ इंग्लिश पे इसलिए डिपेंड करता है क्योंकि कहीं ना कहीं अगर आप हैबिट में हैं इंग्लिश रीडिंग की तो रीडिंग से ही काफ़ी चीज़ें रिजॉल्व हो जाती हैं बैंकिंग exams, क्योंकि इसमें रीडिंग पोर्शन ही आपको देखने को मिलता है, ग्रामेटिकल पोर्शन बहुत ही कम देखने को मिलता है। जैसे इसमें आरसी की बात करें, इसके अलावा हो गया, इसमें वोकैब बेस्ड रहता है, ग्रामर बेस्ड भी कभी भी देखने को मिलते हैं, फिलर्स हो गए, राइट, फिलर्स के अलावा मैचिंग्स आजकल देखने को मिलते हैं, वर्ड स्वैप देखने को मिलता है, वर्ड स्वैप हो गया। तो ये सब चीज़ें कहीं ना कहीं अगर आप रीडिंग करते आ रहे हैं प्रॉपर तो वहाँ से आप क्लियर कर सकते हैं। लेकिन अगर क्वांट और रीजनिंग की बात करें तो ये हमें बेसिकली आप ध्यान देना है ज़्यादा, क्योंकि ये हमारी एक्यूरेसी भी साथ साथ मेंटेन कराते हैं। तो how to study में यही है कि आप इनको ट्रिक्स से ध्यान दें थोड़ा सा, और जब भी आप क्वेश्चन सॉल्व करें तो विद टाइमर सॉल्व करें, विद टाइमर। इससे क्या होगा कि आपको स्पीड इंक्रीज करने में काफ़ी हेल्प मिलेगी। और अगर इंग्लिश की बात करें तो इंग्लिश को कैसे पढ़ना है, अब इंग्लिश की आपको रीडिंग करनी है, रीडिंग अपनी कंटिन्यू रखनी है क्योंकि रीडिंग हैबिट होनी चाहिए, आरसी में काफ़ी हेल्पफुल रहती है के लिए। उसके अलावा आप कुछ आरसीज की प्रैक्टिस करिए, लेकिन ये विद टाइमर आप कीजिए, और अपने जो भी वोकैब है आप वो अब आगे what to study में हम बात करेंगे, ठीक है। तो ये सब चीज़ें होनी चाहिए how to study. इस तरह से अब आपको लास्ट में पढ़ना है with tricks, with timer, without timer अब नहीं पढ़ना, ठीक है। इसके बाद बात करें what to study, अब पढ़ना क्या क्या है। देखिए क्वांट की अगर बात करें, रीजनिंग की और इंग्लिश, अलग अलग बात कर लेते हैं तीनों की। तो क्वांट में आपको कोई भी आप नया टॉपिक नहीं स्टार्ट करना है, जो भी आपने टॉपिक किए उनके रिवीजन और प्रैक्टिस, उनका रिवीजन कीजिए और उनका प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है। अब नया टॉपिक मत स्टार्ट कीजिएगा। रीजनिंग में पजल्स पे ध्यान दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा पजल कीजिए विद टाइमर। टाइमिंग उनकी 2-3 मिनट्स आप ले आइए मैक्सिमम, है ना। कोशिश कीजिए कि 2:30 तक कर दे इसको, लेकिन 3 मिनट तक मैक्सिमम टाइम ले आइए उसका, कि मैक्सिमम 3 मिनट्स में तो वो हो जाए, ठीक है ना। तो विद टाइमर आप इनको सॉल्व कीजिए पजल्स को रीजनिंग में ज़रूर, क्योंकि सिलॉग्स और इनइक्वालिटीज ये सब आप कर चुके हैं ऑलमोस्ट, है ना। तो पजल्स बचती हैं, सिटिंग अरेंजमेंट ये सब चीज़ें बचती हैं, तो इन पर आपको विशेष ध्यान देना है। इसके अलावा बात करें इंग्लिश की, तो इंग्लिश में आप रीडिंग कीजिए, जो भी आर्टिकल्स आप पढ़ते हैं, जिस भी न्यूज़पेपर से पढ़ते हैं, उसको कंटिन्यू रखिए। उसके अलावा ग्रामर के रूल्स रिवाइज कीजिए, ग्रामर रूल्स को रिवाइज कीजिए। अगर आपको 3-4 क्वेश्चंस भी मिलते हैं तो वो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहने वाले हैं। और उसके अलावा रीडिंग के साथ साथ जिन पैटर्न के क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं, जैसे आपको पैरा जंबल देखने को मिला, पैरा जंबल में क्या होता है कि ये कुछ सेंटेंसेस दिए होते हैं, उनको अरेंज करके आपको एक मीनिंगफुल पैराग्राफ बनाना होता है। इसकी प्रैक्टिस कीजिए क्योंकि ये थोड़ा सा टाइम टेकिंग लगता है। क्लोज टेस्ट की प्रैक्टिस कीजिए, वोकैब रीड कीजिए, कहीं भी आपको कंपाइलेशन इजीली मिल जाएगा, आप ओपन है सभी चीज़ों के लिए। वोकैब का एक कंपाइलेशन डाउनलोड कीजिए और उस वोकैब को मॉर्निंग में उठते टाइम एक बार रिवीजन कर लीजिए। इस बीच में आपको जीए या कोई और अदर सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं तो अभी उसको स्किप कीजिए फिलहाल, क्योंकि Prelims क्लियर करना भी अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है और Prelims क्लियर करने के बाद ही आप मेंस में जा पाएंगे। तो कहीं ना कहीं अभी जीए को 10 डेज के लिए स्टॉप कर दीजिए, स्किप कर दीजिए। उन चीज़ों को छोड़कर, वहाँ पर जीए छोड़कर आप वोकैब पढ़िए, हेल्प करेगा और साथ ही साथ Prelims में भी हेल्प करेगा, तो काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। उस बीच में आप जिस टाइम पर आप जीए पढ़ रहे थे सुबह या कहीं भी, उस टाइम पर आप वोकैब पढ़िए, ठीक है। अब बात करेंगे गाइस mock test की। तो free mock test का मैं आपको एक लिंक दे रहा हूँ, यहाँ पर एक सोर्स दे रहा हूँ आपको, ताकि आपको free mock test मिल जाए। देखिए लास्ट टाइम पे जब आपका एग्जाम बहुत पास है तो mock test ही होते हैं जो हमें सबसे ज़्यादा एग्जाम लाइक फीलिंग देते हैं। mock test से आपको बिल्कुल एग्जाम वाली फीलिंग आएगी, आपको पता चलेगा किस टाइप से टाइमर चलता है, क्या हेजिटेशन होती है, क्या एकदम अंदर से एक एंजाइटी आती है, वो भी आपको mock test में ही देखने को मिलेगी। तो उन चीज़ों को कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि एग्जाम में आपको पता नहीं चलता कि 60 मिनट्स या 20-20 मिनट्स का जो सेक्शन है वो कब डिवाइड हो गए, वो कब चले गए वापस। तो वहाँ पर एग्जाम वाली फीलिंग बहुत ज़रूरी है, उसके लिए mock test बहुत ज़रूरी है। तो mock test का ये फ्री सोर्स है, आप आई एग्जाम गूगल पे सिंपल सर्च कीजिए ixambee, that is IXAMBEE, ठीक है, थोड़ा स्पेलिंग ध्यान से लिखिएगा। इसका आप विजिट कीजिए, वेबसाइट खुल जाएगी, वहां पर आपको free mock test नाम से एक टैब मिलेगा, free mock test, आप उसको ओपन कीजिए। वहां पर बैंक पीओ आपको लिखा हुआ मिलेगा। बैंक पीओ में आप जाएंगे तो ये SBI PO की Prelims के आपको mock test मिल जाएंगे फ्री। अभी ये 5 टेस्ट हैं, इनको आप डे बाय डे अटेम्प्ट कीजिए, 1 डे स्किप करके, यानी कि 1 डे कीजिए, 1 डे उसको पूरा एनालाइज, पूरा सॉल्व कीजिए उसको। देखिए सॉल्यूशन अब बहुत ज़रूरी है, 1 डे उसको सॉल्व कीजिए अच्छे से, फिर नेक्स्ट डे को कीजिए, उसको सॉल्व कीजिए। उसके साथ साथ जो मैंने आपको प्रैक्टिस बताई करने के लिए, पजल्स की, रीडिंग की, क्वांट में जो मैंने बताया आपको अर्थमेटिक के कुछ क्वेश्चन जरूर कीजिएगा क्वांट में, ठीक है, ये सब आपको करना है, ठीक है। mock test जरूर लगाने हैं, ये आपको आई ixambee वेबसाइट पर फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएंगे, कोई पैसा नहीं लिया जाता इनके लिए आपसे, तो आपको ये अटेम्प्ट कर सकते हैं। इसके साथ अगर आप चाहें तो IBPS PO वाले भी अटेम्प्ट कर सकते हैं, क्योंकि वो भी तो एक लेवल जो है ऑलमोस्ट सेम ही रहता है, ठीक है। बात करें सब्जेक्ट वाइज स्ट्रेटजी की, तो मैंने आपको ये बता भी दिया, थोड़ा थोड़ा दोबारा हिंट दे देते हैं। क्वांट में अब आपको देखो क्या करना है, कोई भी नया टॉपिक तो नहीं स्टार्ट करना है, लेकिन जो अरिथमेटिक के क्वेश्चंस आपने कर लिए हैं, जो टॉपिक्स आपने कर लिए हैं, उनकी प्रैक्टिस करनी है विद टाइमर।
विद टाइमर और with shortcut, with timer with shortcut, जो भी शॉर्टकट्स हैं इसकी वीडियोस हमारे यूट्यूब चैनल पर अपलोडेड है, आप चेक कर सकते हैं, आपको मिल जाएंगी इजीली, ठीक है। अभी डीआई के लिए आप कैलकुलेशन की प्रैक्टिस करते रहें तो डीआई आप एक दिन में 1 या 2 डीआई लगाओ। उसके अलावा अर्थमेटिक के ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन करो, ठीक है। बात करें रीजनिंग की, तो रीजनिंग में आप इन 10 डेज में देखिए, इनके अलावा मॉक तो लगाना ही है, मैं मॉक से अलग बता रहा हूँ आपको चीज़ें, ये मॉक से अलग हैं चीज़ें, ठीक है। रीजनिंग की बात करें, आप पजल लगाइए, एक पजल लगाइए, एक सिटिंग अरेंजमेंट लगाइए, लेकिन इन सबका जो लेवल रहे वो Prelims लेवल को ही मैच करे। ऐसा ना हो कि लास्ट टाइम पे आप डिमोटिवेट हो जाए। डिमोटिवेट से मेरा मतलब है कि मान लीजिए आपने कोई एक मेंस लेवल की पजल चूज कर ली 2 दिन पहले एग्जाम से, है ना, और आपने क्या देखा वो पजल आपसे नहीं लगी, तो कहीं ना कहीं आपको एक नेगेटिव फीलिंग आएगी कि मैं पजल कर भी पाऊंगा या नहीं कर पाऊंगा। वो चीज़ें अपने दिमाग में नहीं लानी है बिल्कुल भी। बिल्कुल आप ये देखिए मेंस में जो Prelims में जो लेवल रहेगा वो ईजी ही रहेगा, तो उसी लेवल के आप पजल लगाइए जिसमें कि एक है ना, 2 वेरिएबल हो, ईजी लेवल की हो, जल्दी से बन जाए ना, ज़्यादा लैंग्वेज हार्ड ना हो, ज़्यादा वेरिएबल्स ना हो। इस तरह की पजल और सिटिंग अरेंजमेंट को आप प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है, रीजनिंग में। और अपना जो mock test है वो तो आप लगाते रहिए एज it is, clear. अब बात करते हैं इंग्लिश। तो इंग्लिश में आपको क्या करना है, इंग्लिश में आपको रीडिंग तो अपनी कंटिन्यू रखनी है क्योंकि रीडिंग हैबिट बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा वोकैब का एक कंपाइलेशन कहीं से भी आपको मिल जाएगा, हमारी वेबसाइट पर भी, हमारे जो यूट्यूब चैनल है उस पर भी वोकैब की बहुत सारी वीडियोस हैं जिसमें रूट वर्ड से भी बताया गया है, तो वो आप चेक कर सकते हैं, वहाँ पर आपको काफ़ी रहेंगी। ठीक है, ये चीज़ आपको करनी है अब आगे, ठीक है। इसके अलावा गाइस कुछ चीज़ें हैं जो मैं आपको बता देता हूँ। देखिए टिप्स में ऐसे कोई खास टिप्स नहीं है, अब आप पढ़ चुके हैं, थोड़ा सा एक तो रिलैक्स रहना बहुत ज़रूरी है। रिलैक्स रहेंगे तभी आप अपनी एफिशिएंसी इंक्रीज कर पाएंगे। इसमें मैं आपको देखो कुछ चीज़ें बताता हूँ इंपॉर्टेंट। एक तो मैंने आपको mock test का सोर्स दे दिया है काफ़ी अच्छा। इसके अलावा गाइस हमने एक सीरीज चलाई थी that was 0 से PO। इसमें हमने 75 आवर्स की आपको लाइव क्लासेस दी है यूट्यूब पर free of cost. Free of cost वो क्लासेस हैं, वो आपको अभी भी हमारे ixambee YouTube channel पर आपको आसानी से मिल जाएगी, राइट। आप उनको देख लीजिए। उसमें एक स्टडी प्लान तो अब आपको फॉलो नहीं करना है वो, क्योंकि काफ़ी टाइम अब नज़दीक आ गया है, लेकिन उसमें जो भी पढ़ाया गया है आपको, आप उसे 2x पे या 3x पे करके उसको देख सकते हैं जिस भी टॉपिक में आपको प्रॉब्लम है। जैसे कोडिंग है, अगर रीजनिंग की बात करें या फिर इंग्लिश की बात करें तो इंग्लिश में पैराजम्बल वगैरह सब चीज़ें उसमें कराई गई हैं, तो वो आप फॉलो कर सकते हैं, है ना। उसको 75 आवर्स की, इसमें हर एक दिन की 40 जो है 4 आवर्स की 5 आवर्स की क्लास है 15 डेज तक, तो वो आप इसको देख सकते हैं। थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड करके देख लीजिएगा, या जो आपके काम की चीज़ है आप उन्हें देख लीजिएगा। इसके अलावा 15 नवंबर यानी कि मंडे से।
मंडे से आपको वीडियोस मिलेंगी हमारे यूट्यूब चैनल पर, लाइव सेशन मिलेंगे, लाइव सेशन मिलेंगे। इनमें क्या होगा, जैसे फर्स्ट डे है रीजनिंग कराएंगे, इसका आपको पूरा का पूरा शेड्यूल मिल जाएगा। मैं आपको एक ओवरव्यू दे दूंगा। जैसे फर्स्ट डे सपोज हमने रीजनिंग कराना शुरू करा तो रीजनिंग में आपको 50 या 100 क्वेश्चंस कराए जाएंगे, 50 या 100 क्वेश्चंस में कराए जाएंगे लाइव, ठीक है, ताकि आप कंपटीशन भी फील कर सके और कहीं ना कहीं अपनी प्रैक्टिस भी कर सके। लाइव कराए जाएंगे आपको हमारे ही चैनल पर। तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। उसके अलावा इसी तरीके से 16 को मान लीजिए अगर क्वांट लेते हैं, है ना, अभी सब्जेक्ट का फाइनलाइजेशन नहीं है, जैसे फाइनलाइज हो जाएगा आपको पूरा शेड्यूल इसका दे दिया जाएगा। 17 को मान लीजिए इंग्लिश है, तो इस तरह से ही 50-50 या 100-100 क्वेश्चन इसके कराए जाएंगे आपको, ताकि ये काफ़ी अच्छी प्रैक्टिस हो जाए आपकी। और ये विद टाइमर कराए जाएंगे और सब बच्चों के साथ कराए जाएंगे लाइव सेशन में, तो आपको एक कॉम्पिटिशन भी वहाँ पर फील होगा कि क्या कॉम्पिटिशन है और आप कहाँ पर उसमें स्टैंड कर रहे हैं। इसके अलावा डे बचते हैं 18 और 19। इसमें आपको हमारी जो वेबसाइट पर mock test मैंने आपको बताया था वो अवेलेबल है। उनका mock test 1 हम पहले करा चुके हैं, तो mock test 2 और mock test 3 इसका कंप्लीट लाइव सॉल्यूशन कराएंगे आपको, लाइव सॉल्यूशन हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो ये एक पूरा शेड्यूल है जो मैंने आपको बता दिया है, जो लास्ट 10 डेज आपको फॉलो करना है। इसमें क्या है, अभी 15 तक 14 तक आप खुद पढ़ाई कीजिए, रोज एक mock test आपको जरूर लगाना है, चाहे आप कोई वीडियो देख रहे हैं चाहे आप कुछ भी कर रहे हैं। उसके अलावा आपको मैंने बताया कि रीजनिंग में कैसे पजल और सिटिंग अरेंजमेंट करने हैं, क्वांट में अर्थमेटिक के क्वेश्चंस की काफ़ी प्रैक्टिस करनी है। इस टाइम पर कोई नई चीज़ स्टार्ट नहीं करनी है। इंग्लिश में आपको रीडिंग कंटिन्यू रखनी है, वोकैब पढ़नी है, ग्रामर रूल्स रिवाइज करने हैं, और जो भी पैटर्न के क्वेश्चन आते हैं, जैसे पैराजम्बल आता है तो पैराजम्बल की प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है। इस तरह से आपको प्रैक्टिस करनी है। इसके अलावा 15 से मैंने आपको बताया 15, 16 और 17 आपको सब्जेक्ट वाइज मैक्सिमम जितने भी क्वेश्चन हम करा सकेंगे 50 या 100, उतने क्वेश्चंस की आपको एक रैपिड फायर एक तरीके से लाइव क्लास मिलेगी, ठीक है, जिसमें काफ़ी बच्चे जुड़ जाएंगे आप जैसे, तो फिर उसमें काफ़ी कॉम्पिटिशन भी आप फील कर सकते हैं और वो टाइमिंग के साथ आप सॉल्व करेंगे तो एक अच्छी खासी प्रैक्टिस हो जाएगी 15, 16 और 17 को। और 18 और 19 को जो हमारी वेबसाइट पर free of cost mock available है, जो मैंने आपको बताए हैं अभी भी, उनका mock test 2 और mock test 3, SBI PO mock test 2 और mock test 3, इसका सॉल्यूशन आपको लाइव कराया जाएगा, तो उसमें भी आप जुड़िएगा, ठीक है। तो ये कंप्लीट एक पूरी तरीके से 10 डेज की जर्नी रहेगी, इसको आप फॉलो कीजिए, राइट। इसके अलावा कोई डाउट्स हैं आपके तो आप पूछ सकते हैं इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो लाइव सेशन होने वाले हैं उनमें जुड़े और आपको रियल एग्जामिनेशन का, रियल कॉम्पिटिशन का पता लग सके। अगर आप चैनल पर नए हैं गाइस, सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि जो लाइव सेशन आने वाले हैं उनकी नोटिफिकेशन भी आपको टाइम मिलती रहे, right. So all the best students, keep learning.